Hello friends, Welcome to my channel, आज का वीडियो है लाइट्स पर, नॉमली हमारे घरों में ट्यूब लाइट्स होती है जब हमें ज्यादा लाइट्स की ज़रुत होती है, नाज का वीडियो है फैंसी लाइट्स पर लाइट्स एक्चुली हमारी रिकवारमेनclick पे डिपेंड करती है हमारी जरुवत क्या है हमें study के लिए चाहिए या हमें dining table के ऊपर चाहिए या हमें channel layer type कुछ ऐसा fancy living room के लिए चाहिए तो यह डिपेंड करता है क्या आपकी जरुरत है और कितना आप खर्चा करना चाते हैं क्या आपका बजट है उसके हिसाब से आपको सोचना पड़ता है दूसरा फैक्टर है कि वह क्लीनिंग में ज्यादा मुश्किल नहीं होना चाहिए क्योंकि जब मैंने एक स्टडी टेबल ली थी तो फैब्रिक थी और उसे बार बार क्लीन करना पड़ता था और उसका पुपरce भी सौल नहीं होता था कि जिस चीज़ के लिए अप ले रहे हैं वह लाइट वह सौल होना चाहिए वगपस वह स्ट्डी टेबल gramm के लिया था मगर ऊस्टरी टेपल तक लाइट आती की होती है एक वाइट एक यलो डिपेंड करता है आपकी लाइकिंग क्या है मुझे मैंने दोनों तरह की लाइट टकी हुई है लेकिन यलो लाइट भी ऐसा नहीं है कि वो डिम है और उसमें ब्राइट नहीं होता जब आप स्टडी के लिए यूज करते हैं तो आप नहीं जात है आजकल मार्केट में बहुत तशले हैं जैसे कि यहां पर दिख रहे हैं सारे यह हैंगिंग लाइट आपको हैंग चाहिए यह आपको फिक्स वाली लाइट चाहिए वो आपके अपर डिपेंड करते है चॉइस बहुत ज़ादा है यहां पर यह जब हम जाते हैं तो हम कन् तो ये है हमारे प्यानो है हमारे गर में उसके उपर ये light सीधा direct पड़ती है ये living room में ऐसी दो light है जो की dim light है yellow light यूज़ करी हुए है यहाँ पर मैंने ठीक है तो इस तरह से जब हमें bright light नहीं चाहिए, tube light नहीं चाहिए तब में हम लोग ये use करते हैं फिर उसके बाद ये हमारे जो वहाँ पर वहाँ पर वहाँ पर ये सिर्फ light है तो ये भी yellow light है ये है study table पहले बड़ा था light अब ये वाला मैंने उसके ये चोटा है मगर इसकी light बहुत अच्छे आती है, दोनों study table को ये cover करता है और इसमें काफी अच्छी bright light है, तो ये right choice थी मेरे लिए अगला ये जो है, ये है हमारे dressing table के उपर तो हमारे पास दो शीशे, एक हमारे kids के room में है उसके उपर ये तीन बार light चेंज कर सकता है, तो dim, medium और bright light है, white वाला इस तरह का भी आप option choose कर सकते हैं, कितनी जगए आपको cover करनी है उसके हिसाब से ये हमारे bedroom में है, dim light है, yellow light जब हमें bright light नहीं चाहिए होती है, तब हम ये चलाते है ये मेरे dressing table के उपर है, सीधा मेरे face पर ही light आती है, जब भी मुझे तयार होना होता है तो ये light मेरे लिए काफी है, और काफी bright है, तो ये light yellow इशी है और mostly मैंने अपने घर में yellow and bright light यूज़ करी है, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है white भी है, मगर depend करता है मैंने किस तरह की use की हुए, कहाँ पर ये last light जो है, वो है touch light, जो कि मैं Melbourne से लेकर आए थी ये वैसे side table की light है, वगर अभी side table नहीं रखा हो है, तो इसको मैंने ऐसे ही table पे रखा हो है, तो ये भी touch light है, जो कि हम touch से इसको change कर सकते हैं, तो on and off ये touch के जो नीचे इसका panel है, उसको छूके होता है, तो ये सब options है, जो lights के तो आप कोई भी choose करते हैं, आपकी requirement के हिसाब से, और ये था आज का video, please like, share and subscribe my channel, thank you for watching, bye for now